अब जो प्रवीन है संगठन चनाता उसकी कई फोटो भी है हमारे पास परिवार के लोग से मिलने आए इस बुरे वक्त में हम लोग आशू पोचने का काम कर रहे हैं इनको न्याय दिलाने का लड़ाई लड़ रहे है अब मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि विपाक्स जो है वो प कि आपसी रजिश है एक तरफा गोली चलाई गई है तरफा कुकरी चलाई गई है और जो फॉजी एक बीएसर जवान की हत्या हुई है यह मामली बात नहीं है उसलिए हम सब लोग यहां आए हैं इनको न्याय मिले और जब तक यहां के डिएस पी और एस पी रहेंगे तब कि परिवार को जो है न्याय नहीं मिलेगा होली के बाद घटा होली में भी लोगों ने एस्पी को फोन क्या फोन नी उठाया गया उसके बाद जो है कोई सुरक्षा इनके परिवार को नहीं दी गई है और कुर्की जब ठाली जो है नाम पे जो है किया जा रहा है सुनने में तो आ रहा है कि पुलीस जो है वो प्रवीन को छोड़ दे नेपाल गई है प्रवीन को छोड़ दे गई है नेपाल अब यहां पुरा परिवार यहां डड़ा है एक ही घर की तीन तीन महिलाए विद्वा हुई है छोटे छोटे बच्चे हैं आप बताइए इनको न्याय कैसे मिलेगा जो लोग संद्रक्षन देने का काम कर रहे हैं वही लोग जाच कर हैं तो न्याय कहां से मिलेगा और यहां जो भी आई जी वगरा मुख्यमंत्री कहते हैं डीजीपी से बात करते हैं उनका एक भी वर यह पुलीस का अधिकारी जो यहां नहीं आया को दिये कह रहे हैं कि ब्यान टीवी में दे रहे कि हम जाकर के परिवार के लोगों से मिले आई जी और आई जी आहीं नहीं यहां परिवार से मिलने यह तो भी रोक्रेसी की भी हद हो गई मुख्य मंत्री ठक चुके हैं उनसे बिहार समहल नहीं रहा ग्री डिपार्टमेंट आज हम सुने मुख्य मंत्री का ब्यान की बोलते की क्राइम कंट्रोल करना पुलीस का जिम्मा है हमको लगा कि भाई पुलीस मैकमा जो है वो नितीश कुमार जी गरीम मंत्री है उनके जिम्मेदारी है लेकिन आप पता चला आप कोरिया के जो प्तीम जॉन है उनकी जिम्मेवारी है यह इस्तिती बनी हुई है क्या हो रहा है यह कोई नेतिकता के अधार पर अरे भाई आप मुख्यमंत्री चोर दर्वादे से बढ़ें बन गए मुख्यमंत्री तो मुख्यमंत्री वाला काम तो किजे आप आईए इस परिवार से मिलिए बासू पोचिए सहारा बनिए इनको विश्वास दिलाइए इस परिवार को कि आगे से ऐसी कोई घट्टा नहीं होगी आपको सुरक्षा हम देगे और जो दोशी है उसको घर्षीट करके सनलाकों के पिछे जो है वो डालेंगा नहीं तो पासी की सजाम देए यह मुख्यमंत्री का काम है मुख्यमंत्री अधिकारी सब जो है संड्रक्षन देने का काम कर रहे हैं अगर दो अगर